नमस्कार आप देख रहे हैं वी टाइम नियूस बढ़ते हैं चारखन की खबरों की ओर के हवान पर पुरे देश में निजी करन के ख़लाब दो दिवसीय हर्ताल किया गया है LIC में IPO लाने से ग्रहकों को काफी परिशानी होगी साथ ही केंद्र सरकार की जो निजी करन के तरफ काम किया जा रहा है उसे बंद करे इधर ACL मुगमा एरिया अंतरगत सभी कुलियरियों में भी हर्ताल का अच्छा खासा असर देखने को मिला पुरविधाय गरूप चटर जी ने कहा कि केंद्र सरकार की निजी करन की निजी करन की निजी के खिलाब आज से दो दिवसी हर्ताल किया जा रहा है का की सरकार कोल इंडिया रेलवे आदी सभी सेक्टर को निजी करन करने में लगी हुई है जिसका पुरे देश में विरोध किया जा रहा है जो नीतिया है जो बेसिकली जो प्राइविटाइजेशन का नीतिया है सारे जो पब्लिक सेक्टर यूनिक है जाए कोईला हो मतलब रीलवे हो तमाम चीज बैंक्स हो सभी को जो प्राविटाइजेशन करने के जो बात कही जारी है उसी के खिलाब पूरे ओल इंडिया सभी सेक्टर रहे है आज स्ट्राइक तो इसी दोरान को इंडिया के मजदूर इसी सपोर्ट पर सारे लोगों ने आज स्ट्राइक पर किला दिन तक स्ट्रेक्स अच्छे चलिया एठाई सा उंतिस दो दिन का स्ट्राइक है आज तो आप लोगों देख रहे होंगे जो पूरा मुगमा एरिया में पूर्ण रूप से बन देंगा तो मैं आज 20 बाता कि अच्छों में लुखियों कर रहे हुँ. इसके शॉख ठीच सार्कार का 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 मोट के लिए उप्यों किया जा है है लेकिन ये सरकारwow कोंसेreiben आजЕ इसकों को हमारा दो दियोशी हरता. है जो कि 28 और 29 मार्च 2022 को पूर्ण रूप से रहेगा और पूरे भारत बर्स के पैवाने पर जितने भी लैसी के कार्याले हैं तो सारे के सारे पूर नुक्ता बंद रहेगा हमारा मुख्य डिवान है कि सरकार जो ला रही है उसको वापस ले दीमा में जो लाइसी में जो एफ जो लगाने के काम किया जाए और सारमिक का जुबकरन क की करन का सलकार का साजीरा है उस साजिस को खतम करके और सावनी छेत्र को सावी छेत्र में ही रहना दिया जाए उनका निजी करन नहीं किया जाए इसके रावा और हमारे बहुत सारी मांगे है